आज हम एकदम मार्केट जैसी chivda poha namkeen एकदम क्रिस्पी, एकदम करारी घर पर बनाकर तैयार करेंगे, वो भी एकदम आसान विधि से। हम इसमें डीप फ्राई नहीं करेंगे, फिर भी ये बहुत क्रिस्पी है। ये देखिए, रेसिपी ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी है। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Shyam Rasoi में। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। chivda poha namkeen बनाने के लिए मैंने यहाँ पर पाँच कप पतला वाला पोहा लिया है। रेगुलर में जो हम ब्रेकफास्ट के लिए पोहा इस्तेमाल करते हैं वो वाला पोहा नहीं लेना है। आपको ये वाला पोहा कोई भी ग्रोसरी स्टोर पर बिल्कुल आसानी से मिल जाएगा, ऑनलाइन भी मिल जाता है। इन पोहा को पहले आप अच्छे से छान कर लीजिएगा। मैंने ये पोहा पहले ही छान लिए थे, बिना छाने बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं कीजिएगा। अब हमने एक बड़ी सी कढ़ाई ली है, सारे पोहा हम कढ़ाई में डाल देंगे और धीमी आंच पर पोहा को कंटिन्यू चलाते हुए क्रिस्पी होने तक भुनेंगे। इन पोहा को क्रिस्पी होने में करीबन छः सात मिनट का समय लग जाता है। आप इन पोहा को हल्के हाथों से ऊपर नीचे करते हुए क्रिस्पी कीजिएगा। और ये लीजिए, पोहा हमारे क्रिस्पी हो गए हैं। आपको देखने से ही पता लग जाएगा पोहे थोड़े से श्रिंक हो गए हैं। आप इन्हें हाथों में लेकर इस तरह से तोड़ कर देखिएगा। ये देखिए, एकदम क्रिस्पी आवाज आ रही है, तो ये बिल्कुल तैयार है। पोहा को हम कढ़ाई से बाहर निकाल लेंगे। अब हम कढ़ाई में पाँच से छः बड़े चम्मच तेल डालेंगे। धीमी आंच पर तेल को हल्का सा पहले गर्म हो जाने दीजिए। और अब हम तेल में सबसे पहले डालेंगे एक कप मूंगफली। तो देखिए, जो भी चीज़ें मैं डाल रही हूँ आप उनकी क्वांटिटी अपने हिसाब से कम या ज़्यादा रख सकते हो। जितनी क्वांटिटी मैंने ली है वो मैं आपको बताती जा रही हूँ। मूंगफली को धीमी आंच पर करीबन दो से तीन मिनट के लिए फ्राई होने दीजिए। तो आप देख सकते हैं कि मूंगफली थोड़ी सी फ्राई हो गई है, पूरी तरह से फ्राई नहीं हुई है। इसी वक्त हम इसमें डाल देंगे आधा कप बादाम। एक बादाम को मैंने दो टुकड़ों में कट कर लिया था। बादाम को भी हम धीमी आंच पर मूंगफली के साथ करीबन एक से दो मिनट के लिए फ्राई करेंगे। तो फ्रेंड्स, इससे आपका ना समय बच जाएगा। बादाम को फ्राई होते हुए करीबन दो मिनट हो गए हैं। अब हम इसमें डालेंगे काजू। मैंने आधा कप काजू लिया है और एक काजू के मैंने दो टुकड़े कर लिए थे। काजू को भी हम करीबन दो मिनट के लिए इन सब चीज़ों के साथ फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, जिस सीक्वेंस में मैं ये सारी चीज़ें डाल रही हूँ आप भी सेम तरीके से ही डालिएगा। तो बस काजू को भी हम फ्राई कर लेते हैं। काजू को फ्राई करते हुए दो मिनट हो गए हैं। अब हम इसमें डालेंगे आधा कप भुना हुआ चना। वैसे तो ये चना भुना हुआ है, लेकिन इसको फ्राई करने से ये क्रिस्पी हो जाता है। इसे भी एक दो मिनट के लिए फ्राई कीजिए। और अब हम इसमें डालेंगे किशमिश। मैंने यहाँ आधा कप ही किशमिश ली है। chivda poha namkeen में किशमिश बहुत ही अच्छा टेस्ट देती है। किशमिश बहुत जल्दी फ्राई हो जाती है, थोड़ी सी गर्म होने पर ही ये फूलने लग जाती है।
और ये लीजिए, किशमिश अच्छे से फूलने लगी है। तो बस सारी चीज़ें बहुत अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं। अब हम इन सारी चीज़ों को एक अलग प्लेट में बाहर निकाल लेंगे। तो करीबन 10 से 12 मिनट में सारी चीज़ें बहुत बढ़िया से फ्राई हो चुकी हैं। ये देखिए कितनी बढ़िया लग रही हैं सारी चीज़ें। अब हम बचे हुए तेल में फ्राई करेंगे सूखा नारियल। मैंने यहाँ पर आधा कप सूखा नारियल लिया है। सूखे नारियल को मैंने एकदम पतले और लंबे स्लाइसेस में कट कर लिया था। सूखे नारियल को मैं अलग से फ्राई करना पसंद करती हूँ, क्योंकि अलग से फ्राई करने पर ये बढ़िया से क्रिस्पी भी हो जाता है और इनका हल्का सा कलर भी चेंज अच्छे से होता है। बहुत जल्दी नारियल फ्राई हो जाता है एक दो मिनट में ही। तो बस नारियल हमारा फ्राई हो गया है, इन्हें भी हम बाहर निकाल लेते हैं। और लास्ट में हम फ्राई करेंगे कड़ी पत्ता और हरी मिर्च। तो मैंने यहाँ पर 35 से 40 पत्ते कड़ी पत्ता लिए हैं और इसी के साथ दो से तीन हरी मिर्च को बारीक काट कर लिया है। मैंने यहाँ पर एकदम कम तीखी वाली हरी मिर्च का इस्तेमाल किया है। हरी मिर्च और कड़ी पत्ता को भी धीमी आंच पर क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे। मैंने सारी चीज़ों को बिल्कुल धीमी आंच पर ही फ्राई किया है। ये देखिए कड़ी पत्ता और हरी मिर्च अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब हम तेल में सबसे पहले आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। हल्दी पाउडर को हल्के गर्म तेल में डालकर भून लेने से इसका कच्चापन पूरी तरह से ख़त्म हो जाता है। अब हम सबसे पहले सारे फ्राई किए हुए ड्राई फ्रूट्स कढ़ाई में डाल देंगे। पहले इन्हें थोड़ा सा ऊपर नीचे कर दीजिए ताकि नीचे की चीज़ें जले नहीं। और अब हम इसमें सारे मसाले डाल देंगे। मसालों में हमने यहाँ पर डेढ़ चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर लिया है। इससे बहुत अच्छा कलर आएगा और ये तीखी भी नहीं होती है। एक चम्मच हमने यहाँ पर आमचूर का पाउडर लिया है, आधा चम्मच चाट मसाला लिया है, आधा चम्मच काला नमक लिया है और स्वाद के अनुसार नमक ले लीजिए। हमने यहाँ पर करीबन एक छोटा चम्मच नमक का इस्तेमाल किया है। इसी के साथ दो बड़े चम्मच पिसी हुई चीनी डाल दीजिए। चीनी से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, ऐसे मीठी भी नहीं होती है chivda poha namkeen, बस एकदम गजब का सा टेस्ट आता है। अब हम इन मसालों को धीमी आंच पर बस अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसाले जैसे ही अच्छे से मिक्स हो जाएंगे, गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। और इधर मैंने एक बड़ी सी परात में ये सारे भुने हुए पोहा निकाल रखे हैं, तो इसमें हम ये सारे ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे। और अब हम दो चम्मच से हल्के हाथों से सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं और ये हमारा chivda poha namkeen बनकर तैयार हो चुका है। इन chivda poha namkeen को आप पूरी तरह से ठंडा होने के बाद एयर टाइट कंटेनर में भरकर रख दीजिए। 20 से 25 दिन तक ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। वैसे तो ये 4-5 दिन में ही ख़त्म हो जाएगा, लेकिन बता रही हूँ कि 20-25 दिन ये ख़राब नहीं होता है। तो फ्रेंड्स, आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।